भारती राष्ट्री राजमार्ट प्राधिकरण यानी एनेचाई बुनियादी धाचा विकास कारिकरम का संजालन कर रहा है भारत माला परियोजना के तहत देश में कई एक्सप्रेस वे और हाईवे का निर्मान हो रहा है अज मैं आपका स्वागत है आज मैं आपको नए अपडेट देने वाला हूँ दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे की बस स्टेंड बन रही है जो वेसाइट अमेनिटीज बन रही है दलावदा इंटरसेक्शन से थोड़ा सा आगे दलावदा के यहाँ पर सारी वेसाइट अमेनिटीज यहाँ जो बन रही है बस स्टेंड के अंदर वोन सारी चीजों का मैं अपडेट दूँगा पास में जाकर कि क्या-क्या चीज़े बन रही है यहाँ पर आगे चलकर यह भी बताऊँगा कि कहां क्या चीज बनने वाली है सारी चीजें यहाँ पर बन गई है कुछ समय पहले यह जगे बिलकुल सुनी जगे थी खेती वाली जगे थी लेकिन आज यह बहुती अट्रेक्शन का पार्ट बन गई है दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस व बन रहे हैं जिसमें होटल्स वगेरा सब कुछ होगा तो हो मैं आपको आगे चलकर पास में चलकर वो भी दिखाऊंगा कि कहां पर क्या बन रहा है तो बने रहे हैं व्लोग में दोस्तो तेज आवागमन और यात्री गती विदियो को ध्यान में रखते हुए NHI ने 100% वास्तविक टोनिक टोल्टेक्स लागू कर दिया है जिससे टोल्टेक्स पर होने वाली देरी खत्म हुई है NHI की अगली पहल में नीजी वाहन चालकों और ट्रक चालकों को विश्विस्तरी सुविधाय प्रदान करने के लिए हाइवे के 60-70 किलोमेटर के अंतराल में वेसाइट अमिनिटीज विक्सित की जा रही है दोस्तों NHI सभी Greenfield Expressway को कवर करते हुए इन वेसाइट अमिनिटीज का विकास कर रहा है जिससे वो चाहता है कि एक राष्ट व्यापी ग्रीड तयार हो जाए इन वेसाइट अमिनिटीज का तो दोस्तों आप देख रहे हैं दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वेपर बन रही वेसाइट अमिनिटीज का विडियो पर कुछ वरकास भी हमार साथ काम कर रहे हम इन से जानने की कोशिश करते हैं कि यहां पर क्या बन रहा है तो देखते हैं भाई साब यहां क्या बन रहा है यह बिल्डिंग किस चीज़ की कोई होटल वगेरा या रिस्ट्रेंट अच्छा तो यह भाई जैसा की बोल रहे हैं कि यहां पर होटल बन रहा है तो यह देखिए आप होटल इस अंदा जाई लगा सकतेगी कितना मजबूत और कितना बड़ा होटल बनने वाला है यहां पर और भी कुछ आइडिया और क्या चीज़े बन रहे हैं यहां बस्टेंड के अंदर बस्टेंड बन रहा और पाज मंजील बन रहा अच्छा पेट्रोल पम बगएरा भी बनेंगे अच्छा हर चीज़ बनेगी ओके थेंक्यू तो दोस्तों आप यह देख रहे हैं काई Frankly आगे बन रहेे हैं कि यहां पर बिल्डिंग बन रही है क्योंकि जब यह बिल्डिंग यह अलग-अलग रूप ले ले लेगी कहीं होटल करिंगि यह इस चीज़ क 있으면 नहीं कि है तो दोस्तों यह बस्टेंड और वेसाइट कंविनिकीज दो पार्ट में बन रहे हैं ए एक रोड के इस साइट और एको रोड के उस साइट दुसरी तरफ मैं आगे चलकर वहाँ भी बताऊंगा, ये दूसरी साइट जहां मैं अभी जा रहा हूं, ये दूसरी साइट का पार्ट है, यहाँ पर भी इतने ही बिल्डिंगों के लिए लिए पिलर्स खड़े किये जा र ताकि इस्थानी लोग अपनी कलाकृतिया यहां पर बेश सके जिससे की लगू उद्योग और कुटिर उद्योग को बढ़ाव मिलेगा और रोजगार के भी अवसर बनेंगे इस्थानी निवासियों के लिए वहीं दोस्तों बात करें ट्रक ड्राइवरों और रागिरों की त तो इन वेसाइट अमेनिटीज का ये भी फाइदा होगा इसलिए ये विक्सित की जा रही है कि ट्रक ड्राइवर भी अपने सामान की चिंता किये बिना यहां पर ट्रक आराम से पार्क करके रेश्ट कर सकते हैं और सफर का आनन ले सकते हैं वहीं दोस्तों कहीं कहीं बड़ी जगे वेसाइट अमेनिटीज में मीटिंग रूम्स भी होगे और सारी मेडिकल सुईधाएं भी होगी हर जगे वेसाइट अमेनिटीज में होस्पिटल्स और ड्रामा सेंटर्स और साथी साथ दोस्तों कोल्ड इस्टोरेज और सारे बनाय जा रहा है ताकि इमर्जेंसी से निपटने के लिए तुरंद सुविधाय तुरंद मेडिकल सुविधाय उपलब्द कराई जा सके इस हाइवे से शेत्र की जनता को जहां जहां से ये हाइवे निकला है बहुती ज़्यादा फाइदा होगा और रोजगार के भी नए अवसर बनेंगे तो दोस्तों ये भारत की राजदानी दिल्ली और भारत की अध्योकिक राजदानी मुंबई के बीच एक बहुती शांदार कनेक्टिविटी मुहय करने वाला हाइवे होगा और माल का अवागमन भी इससे बहुत तेज होगा और जनता को भी बहुत फाइदा होगा तो दोस्तों देखिए ये यहाँ पर रोड पूरा नीचे हैं और इधर बस्टेंड है दोनों तरब जैसे मैंने आपको अभी दिखाया है दो बस्टेंड के दोनों साइड जागा आप देख सकते हैं ये रोड का लेवल बिलकुल यहाँ बस्टेंड से लेवल ही होते हुए है ज्यादा रोड उपर नहीं है तो यहाँ से डारेक्ली बस्टेंड का एरिया ये पूरा कवर हो रहा है रोड के साथ ही और दोस्तों साथी साथ में आपको आगे भी इस पूरी बस्टेंड और पूरी वेसाइट अमिनिटीज क्या क्या चीजे बनेगी अभी क्योंकि सिर्फ ये पीलर्स बन रहे हैं तो ज्यादा अनुमान और अंदाजानी लगा पा रहे हैं कि किस चीज की कौन सी बिल्डिंग होगी तो थोड़ा कंस्रक्शन और हो जाएगा उसके बाद हम पूरा जानेगी इनके बारे में कि ये किस चीज की बिल्डिंग कौन सी होगी और साथी साथ अब यहाँ ज्यादा टाइम नहीं है क्योंकि काम बहुत ही तेजी से चल रहा है तो ज्यादा टाइम नहीं लगेगा यहाँ पर बहुत ही जल्दी विकास होगा और जल्द ही यहाँ पर सब कुछ बंद कर तयार हो जाएगा बस्टेंड में तो दोस्तों बने कि दिक्कत ना हो शाम को घर जाने में यहीं काम करते हैं और यहीं सो जाते हैं इसलिए यहाँ पर काम बहुत तेजी से चल रहा है दोस्तों आपने देखा दिली मुंबई एक्स्प्रेस वे के यहाँ पर जो बस्टेंड बन रही है इसका पूरा वीडियो और वेसाइट अमिनिटीज के बारे में भी जाना साथ ही साथ आपने देखा कि कौन सी बिल्डिंग किदर है और मैंने आपको दोनों तरब बताया है बस्टेंड के दो एरिये हैं एक उस साइट और एक इस साइट दोनों एरिये में बताया है दोनों साइट बड़े-बड़े मजबूत पिलर्स के साथ ये लोग बिल्डिंग ये खड़ी कर रहे हैं और आने वाले समय में हम देखेंगे कि कौन सी बिल्डिंग किस चीज की हो है ताकि आगे भी आपको इस तरीके के वीडियो के अपडेट मिलते रहे तो थैंक्यू दोस्तों जैहिंद